नमस्कार, मैं श्वेता आपका the Khabardar news top 10 में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। एमपी में चिकित्सा शिक्षा विभाग में होगी सीधी भर्ती, डॉक्टर मोहन कैबिनेट का फैसला। आगरमालवा में खुलेगा law college. Doctor Mohan Yadav मंत्रिमंडल की चौथी बैठक में चिकित्सा शिक्षा विभाग के भर्ती नियमों में बदलाव किया गया है। नर्सिंग कॉलेज फर्जीवाड़ा, हाईकोर्ट में सीबीआई ने पेश की रिपोर्ट। अगली सुनवाई 23 को, परीक्षा करवाने की अनुमति दे सकता है कोर्ट। मध्य प्रदेश में हुए नर्सिंग कॉलेज फर्जीवाड़े में बुधवार को सीबीआई ने हाईकोर्ट में जांच रिपोर्ट पेश की है। इंदौर में सीएम की जन आभार यात्रा, बड़ा गणपति मंदिर में डॉक्टर मोहन यादव ने की पूजा, कुछ ही देर में रोड शो। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज इंदौर में जन आभार यात्रा करेंगे। यह बड़ा गणपति चौराहे से शुरू हुई है और जो कि रजवाड़ा जाकर खत्म हुई है। हाईकोर्ट में भोपाल गैस कांड के फैसले पर रोक, पुनर्विचार याचिका के आवेदन पर हुई सुनवाई। अब 19 फरवरी को तय होगी सजा। भोपाल गैस पीड़ितों के इलाज में लापरवाही पर मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने सजा पर फैसला रोक दिया है। पुनर्विचार आवेदन पर सुनवाई के बाद सजा का निर्णय लिया जाएगा। प्रेमी को चाकू घोंपकर आंतें निकाली, गला काटा, पत्थर बांधकर शव तालाब में फेंका, साथ देने वाला भाई भी गिरफ्तार। सागर पुलिस ने हत्या के आरोप में एक महिला और उसके भाई को गिरफ्तार किया है। प्रदेश में पहली फुटसल स्टेट चैंपियनशिप प्रतियोगिता बुरहानपुर में शुरू, आठ टीमें ले रही भाग। फुटसल खेल फुटबॉल की तरह ही होता है, लेकिन इसमें दोनों टीमों से पांच-पांच खिलाड़ी खेलते हैं। यह खेल वुडन कोर्ट में होता है। पहली बार इस तरह का आयोजन प्रदेश में किया जा रहा है। गजब है ये राम भक्त, साठ वर्षों से दुनिया में घूम घूम कर इकट्ठे कर रहे हैं रामायण पर आधारित डाक टिकटें। राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को ध्यान में रखते हुए डाक विभाग ने भगवान राम पर आधारित डाक टिकट और विशेष आवरण जारी कर दिया है। तेज रफ्तार ट्रक ने बाइक सवारों को रौंदा, तीन लोगों की मौत। हादसे का कारण बताया जा रहा है कि बाइक सवार तीनों व्यक्ति ग्रामीण सड़क से फोर लेन पर चढ़ रहे थे, तभी तेजी से आए ट्रक ने अपनी चपेट में ले लिया। बीजेपी ने नरोत्तम मिश्रा को दे दी है बड़ी जिम्मेदारी, लेकिन शिवराज सिंह चौहान को क्या मिला? मुख्यमंत्री पद से इस्तीफे के बाद से ही पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान के राजनीतिक करियर को लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। शिवराज सिंह चौहान के इस फैसले पर सीएम मोहन यादव की कार्रवाई शुरू, जाने कब से टूटेगा भोपाल बीआरटीएस। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव की अध्यक्षता में हुई भोपाल के बीआरटीएस कॉरिडोर हटाने संबंधी बैठक में यह बताया गया है कि कॉरिडोर हटाने का कार्य बैरागढ़ से 20 जनवरी से शुरू किया जाएगा। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही कुछ बड़ी और खास खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द खबरदार न्यूज।